हलो फ्रेंड्स प्लीज मेरी चैनल को सब्सक्राइब करें और बैल आइकन को क्लिक करें जिससे की मेरी एक भी वीडियो मिस ना कर पाएं हलो फ्रेंड्स वेलकम टू पारूल्स किचन आज हम बनाएंगे चिली पनीर यह बहुत ही टेस्टी बनता है और बड़ों के साथ बच्चों को भी बहुत ही पसंद आता है चली हम बनाने स्टार्ट करते हैं इसके लिए हम लेंगे 250 ग्रेम पनीर जिसको हम क्यूब्स में इस पर हम स्प्रिंकल करेंगे हाफ टी स्पून से भी कम ब्लेक पेपर पाउडर और अब हम स्प्रिंकल करेंगे हाफ टी स्पून सॉल्ट और हम इसके उपर डालेंगे एक टेबल स्पून कॉन स्चार्च इसको इस तरह से मिक्स कर लेंगे बिल्कुल हलके हातों से और हम पैन में अब ओयल डालकर करीब एक टिबर स्पून मैंने ओयल लिया है इसमें हम शैलो फ्राइ करेंगे आप चाहे तो यहाँ पर इसको डीफ्राइ भी कर सकते हैं बहुत ही क्यारफुली इसको हम पल्टेंगे और यह इस तरह से गोल्डन ब्राउन कर लेंगे यह हमारे पनीर फ्राइ हो गया है अब हम सेम पैन में ही एक टेबल स्पून ओयल लेंगे और इसमें डालेंगे हम एक टेबल स्पून जिंजर और गार्लिक बारी कटा हुआ थोड़ा सा सोटे कर लेंगे अब हम एड़ करेंगे दो ग्रीन चिल्डी स्लाइस में कटे हुए और एड़ करेंगे हाफ ओनियन और हाफ कैपसिकम इसको हम क्यूप्स में काटेंगे और एड़ करेंगे एक स्पेंग अनियन इनको सोटे कर लेंगे इने करीब हमें एक मिनिट तक भूनना है अब हम एड़ करेंगे एक टेबल स्पून ग्रीन चिली सॉस और एक टेबल स्पून टोमाटो केचप एक टेबल स्पून सोया सॉस अच्छे से मिक्स कर लेंगे करीब 10 सेकिंड के लिए हम इसको भूनेंगे अब हम एड़ करेंगे हाफ टी स्पून ब्लैक पेपर पाउडर और थोड़ा सा सॉल्ट एक टी स्पून निक्स कर लेंगे अब हम एक चोटे बरतन में लेंगे एक टेबल स्पून कॉन स्टार्च और इसमें थोड़ा सा पानी आड़ करेंगे और इसको मिक्स कर लेंगे ताकि इसमें लंस ना रहें अच्छे से मिक्स करके अब हम अपनी सब्चियों के उपर डाल देंगे और इसको चलाते हुए गड़ा होनी लेंगे यह देखे कितना थिक हो गया है अब हम एड़ करेंगे अपने पनीर और मिक्स कर देंगे इससे करीब हमें एक से दो मिनिट तक ही पकाना है यह हमारा चिली पनीर बिल्कुल रेड़ी है इससे आप जरूर टाय किदेगा बहुत ही टेस्टी बनता है और बड़ो के साथ बच्चों को भी बहुत ही पसंद आता है इसे हम गार्णिश करेंगे स्प्रिंग अनियन से फ्राइड राइस के साथ बहुत ही अच्छा लगता है फ्राइड राइस की रेसिपी मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रही है आप वहां से देख सकते हैं और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए थैंक्स फॉर वाचिंग